हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से KAMAL ACADEMIC COACH में। आइए आज फिर से कुछ नया सीखते हैं।
हेलो स्टूडेंट्स, आज हम साइंस में न्यू चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नेम है Electricity and Circuits. तो सबसे पहले बताते हैं Electricity की। Electricity वो है सबसे यूजफुल फॉर्म है एनर्जी की, जो कि हीट में, साउंड में, लाइट में, सब में कन्वर्ट होती है। चीज़ में यूज़ होती है Electricity. Electricity मेनली प्रोड्यूस होती है पावर स्टेशन में, देन उसके बाद पहुँचती है घर में, शॉप्स, फैक्ट्रीज, ऑफिसेज, किसके थ्रू वायर्स और केबल्स बिछे रहते हैं, सबके थ्रू Electricity पहुँचती है। Electricity को ऑन या ऑफ किया जाता है स्विच की हेल्प से। तो हम ये कह सकते हैं Electricity मेनली एक एनर्जी की फॉर्म है जो कि ट्रांसपोर्टेबल है और उसे कंट्रोल्ड किया जा सकता है। इसमें मेन चीज़ आती है इलेक्ट्रिक सेल। इलेक्ट्रिक सेल जो है डिवाइस है जो कि केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। ये Electricity का मेन सोर्स है। इलेक्ट्रिक सेल्स मेनली क्या हम यूज़ करते हैं बहुत सारे डिवाइसेस में, लाइक टॉर्च है, वॉच है, अलार्म है, अलार्म क्लॉक है, कैमरास, टॉयज़, इन सब चीज़ में कितने सारे इलेक्ट्रिक सेल्स यूज़ करते हैं। और ये सारे जो सेल्स होते हैं इन सब के अलग अलग साइज़ होते हैं, अलग अलग शेप होते हैं जो हम डेली लाइफ में यूज़ करते हैं। मेनली जो सेल का टाइप होता है वो डिवाइस के अकॉर्डिंग डिपेंड होता है कि किस डिवाइस में कौन सा सेल चाहिए। देन आता है ड्राई सेल, जो most common use electric cell है, सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला जो सेल है वो ड्राई सेल है। देन ड्राई सेल के जो पार्ट्स आते हैं, जो ड्राई सेल होता है उसमें सिर्फ कंटेनर जो होता है वो मेनली जिंक मेटल का बना हुआ होता है। और उस कंटेनर के अंदर एक कार्बन रॉड होता है जो कि एक मिक्सचर से सराउंडेड होता है और उस मिक्सचर जो है वो कार्बन और मैंगनीज डाइऑक्साइड का मिक्सचर होता है। देन अमोनियम क्लोराइड का पेस्ट होता है इस मिक्सचर के सराउंड। बेसिकली सेल में क्या हुआ, सबसे पहले एक कार्बन रॉड हो गई, देन उसके ऊपर सराउंडेड हुआ मिक्सचर कार्बन और मैंगनीज डाइऑक्साइड का, देन उसके बाद अमोनियम क्लोराइड का मिक्सचर आउटसाइड से सराउंड हुआ और उसके बाहर हुआ जिंक मेटल। देन जो सेल होता है सील्ड होता है, टॉप से ऊपर की तरफ से सील्ड होता है कि अमोनियम क्लोराइड जो है उसका जो पेस्ट जो है वो सूखने से बचे। के मेनली टू टर्मिनल्स होते हैं, पॉजिटिव टर्मिनल एंड नेगेटिव टर्मिनल्स। ऐसे ऐसे मेनली एडवांटेज है, जैसे कि ये इजी होता है एक प्लेस से दूसरी प्लेस पे ले जाना और बहुत कन्वीनियंट यूज़ होता है इसका। और दूसरी तरफ जो सेल होते हैं रिचार्ज नहीं होते, ये करंट सप्लाई नहीं करते बहुत लंबे समय तक, ये करंट सप्लाई करते हैं सिर्फ शॉर्ट टाइम तक। उनके जो केमिकल्स हो जाते हैं जब वो यूज होते हैं तब तक सप्लाई करते हैं, देन उसके बाद वो ख़त्म हो जाते हैं। सिंगल सेल होता है वो मेनली बहुत Electricity का बहुत कम अमाउंट यूज़ होता है, तो इसी वजह से एक सेल से ज़्यादा यूज़ होते हैं डिवाइसेस में सेल। देन आते हैं electric circuit. Electric circuit mainly जो है वो क्लोज पाथ है जिसमें से करंट फ्लो होता है पॉजिटिव टर्मिनल से लेके नेगेटिव टर्मिनल पे। इसमें मेनली फोर पार्ट्स होते हैं। सोर्स ऑफ Electricity जो कि है सेल या बैटरी, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस जो कि इलेक्ट्रिक करंट पे वर्क करेगा, मेटल वायर जो कि इलेक्ट्रिक करंट को फ्लो करवाता है, इसमें एग्जांपल ले लेते हैं मेनली कॉपर वायर का। एक स्विच और की होता है जो कि करंट के फ्लो को रेगुलेट करता है सर्किट में, मतलब ये करंट अलाउ करता है कि वो सर्किट में फ्लो होगा। अगर स्विच क्लोज्ड है मतलब बंद है पूरी तरीके से सर्किट जो है, कहीं से भी सर्किट ब्रेक नहीं हो रहा, तो वहाँ पे जो होगा करंट फ्लो होगा। अगर सर्किट ओपन है मतलब जो की है वो ऑफ है, तो वहाँ करंट फ्लो नहीं होगा और जो कोई भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस है वो काम नहीं करेगा इसमें। जब सर्किट ओपन होगा तो उसमें से करंट पास नहीं होगा और कोई भी अप्लायंसेस चलेगा नहीं या कुछ नहीं होगा। और जब सर्किट क्लोज्ड होगा या कंप्लीट सर्किट होगा उसमें से करंट फ्लो होगा, देन बल्ब जो है वो ग्लो करेगा या कोई भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस है वो काम करेगा। देन फिगर से सर्किट बनाना सारे पार्ट्स को बहुत मुश्किल होता है, तो इसको बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट बनाने के लिए इन सबको और इन सब की स्टडी करना सर्किट के पार्ट्स को, ये मेनली सिंबल से शो की जाते हैं। यहाँ पे कुछ सिंबल्स दे रखे हैं जैसे सेल को किस तरीके से डिनोट करते हैं, बैटरी होती है बैटरी को किस तरीके से डिनोट करते हैं, ओपन किए या स्विच बोलेंगे, क्लोज्ड की या क्लोज स्विच होता है किस तरीके से डिनोट करेंगे, बल्ब है किस तरीके से डिनोट करेंगे, तो ये सब चीज़ के सिंबल्स दे रखे हैं यहाँ पे। देन बात आती है स्विच की। स्विच मेनली क्या है, मेटल कॉन्टेक्ट का एक पेयर है जो कि हम ओपन और सर्किट को क्लोज करने के लिए यूज़ करते हैं। जब स्विच ओपन होता है तो ये मेनली करंट को अलाउ करता है, फ्लो करता है। जब स्विच ऑफ होता है तो इसमें से करंट, इलेक्ट्रिक करंट जो है फ्लो नहीं होता। देन आता है डोमेस्टिक Circuits. तो हम सबके घरों में क्या है, बहुत सारी इलेक्ट्रिक पावर की सप्लाई रिसीव होती है, बहुत सारे सप्लाई मेन सप्लाई से, कहीं अंडरग्राउंड वायरिंग होती है, कहीं पोल्स के थ्रू आती है। तो जो तीन वायर्स होते हैं मेनली हाउसेस में, एक वायर में तीन कलर होते हैं, रेड कलर होता है, ब्लैक होता है, ग्रीन कलर होता है। तो मेनली जो रेड कलर होता है उसे लाइव वायर बोलते हैं, ये मेनली पॉजिटिव टर्मिनल होता है। ब्लैक कलर वायर होता है वो न्यूट्रल वायर होता है, ये नेगेटिव टर्मिनल होता है। और ग्रीन कलर वायर होता है वो अर्थिंग होता है, ये हमें शॉक से प्रोटेक्ट करता है। देन आते हैं इलेक्ट्रिक बल्ब। इलेक्ट्रिक बल्ब जो है वो स्पेशल ग्लास से बनी हुई होती है जो एक मेटल बेस पे फिक्स्ड रहती है। इसके अंदर थिन कॉइल्ड वायर होती है बल्ब के अंदर जिसे बोलते हैं फिलामेंट। ये मेरी टंगस्टन से बनी हुई होती है। ये फिलामेंट क्या है, ग्लो करती है। जब सर्किट ऑन होता है तो ये बल्ब के अंदर जो फिलामेंट है वो ग्लो करती है। देन इस फिलामेंट से टू थिक वायर्स अटैच रहते हैं दोनों साइड से। एक वायर जो होता है, एक जो है मेटल पीस से कनेक्ट होता है उनके उसके बेस के टिप से, और दूसरा जो कनेक्ट होता है वो मेटलिक बेस से कनेक्ट होता है। ये मेनली बल्ब के टू टर्मिनल्स बन जाते हैं। देन बल्ब जो है हाउस होल्ड इलेक्ट्रिक सर्किट में कनेक्ट होता है, Electricity पास होती है एक टर्मिनल से और फ्लो करती है फिलामेंट से, देन पास होती है दूसरे टर्मिनल से। तो जब Electricity फ्लो करेगी टंगस्टन वायर जो है वो हीट होगा और ग्लो करेगा। देन आते हैं इलेक्ट्रिक टॉर्च और उसकी वर्किंग के बारे में जानते हैं। अब टॉर्च की जो वर्किंग है वो एक सर्किट डायग्राम के थ्रू दिखाई गई है कि सिंबल्स के थ्रू रिप्रेजेंट किए गए हैं। यहाँ पे टू सेल्स हैं जो कि कनेक्ट होकर बैटरी फॉर्म कर रहे हैं। पॉजिटिव टर्मिनल सेकेंड सेल का जो कनेक्ट है वो नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट है फर्स्ट सेल का, और स्विच है यहाँ पे और एक लैंप है। तो लाइंस जो है डायग्राम में ये मेटल कंडक्टर शो कर रही हैं जो कि सिस्टम को एक साथ कनेक्ट कर रही हैं। देन यहाँ पे सिल्वर कलर रिफ्लेक्टर होता है बल्ब के पास जो कि लाइट की इंटेंसिटी को इंक्रीज करता है टॉर्च की।
और एक ही डायरेक्शन में पॉइंट करता है। कभी कभी क्या होता है, जो मेटल पार्ट्स होते हैं टॉर्च के, वो प्रॉपर कांटेक्ट में नहीं होते तो इसकी वजह से टॉर्च जो है तो वो काम नहीं करती, वर्क नहीं करती, क्योंकि सर्किट जो है वो इनकम्प्लीट होता है, नॉट कंप्लीट नहीं होता सर्किट, इसलिए टॉर्च जो है वो काम नहीं करती। देन आता है कंडक्टर्स और इंसुलेटर्स। तो जो सब्सटेंस Electricity के फ्लो को अलाउ करते हैं, उनमें से पास हो सकते हैं, उन्हें मेनली बोलते हैं कंडक्टर्स, और जो सब्सटेंस करंट को पास नहीं करते वो मेनली होते हैं इंसुलेटर्स। कंडक्टर्स जैसे कि हो गए कॉपर है, आयरन है, gold, silver, aluminium, brass, steel. Mainly जो मेटल्स होते हैं वो कंडक्टर्स हैं, या ह्यूमन बॉडी है, वाटर, एयर, ये सारे क्या है, कंडक्टर्स हो गए। कुछ इंसुलेटर्स के एग्जाम्पल है glass, leather, pure water, dry air, rubber, plastic, paper, wood, ये सारे एग्जाम्पल्स हो गए इंसुलेटर्स के। देन आता है डेंजर साइन। डेंजर साइन जो है वो सब जगह दिखाई देता है, इलेक्ट्रिक पोल्स पे, पावर स्टेशंस पे, सब स्टेशंस पे, केबल्स कैरिंग जो हाई वोल्टेज Electricity होता है वहाँ पे भी दिखाई देता है। पीपल को उनसे दूर रखने के लिए, उस जगह से दूर रखने के लिए जहाँ पे Electricity जो है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो है बहुत डेंजरस है, तो इलेक्ट्रिक शॉक जो है वो पर्सनस को मेनली किल कर सकती है, मार सकती है उसे, तो इस चीज़ को दूर रखने के लिए वहाँ डेंजर साइन दिखाया जाता है। देन आपको सेफ्टी डिवाइसेस हैं, लाइक फ्यूज़ है। फ्यूज़ जो है बहुत इंपॉर्टेंट सेफ्टी डिवाइसेस है, ये मेनली Circuits को प्रोटेक्ट करता है शॉर्ट सर्किटिंग से या ओवरलोडिंग से किसी भी सर्किट में। जब कुछ भी गलत होता है सर्किट में, जैसे कि हाई वोल्टेज आता है, लो वोल्टेज आता है, तो फ्यूज़ जो है वो ब्रेक हो जाता है सब करंट की सप्लाई से। जब ज़्यादा करंट आ जाता है तो फ्यूज़ ब्रेक हो जाता है, तो अप्लायंस जो है वो, वो सेव हो जाता है उससे, किसी भी अप्लायंस में इफेक्ट नहीं पड़ता। देन आती है अर्थिंग। जो वायर होता है ग्रीन कलर का, वो सेफ्टी मेजर की तरह से काम आता है। अगर कोई भी करंट की लीकेज होती है किसी भी अप्लायंसेस में, किसी भी मेटलिक बॉडी में, जैसे कि वॉशिंग मशीन है, तो उससे कोई भी शॉक ना हो यूज़र्स को। मेनली जो ग्रीन वायर होता है वो अर्थ से कनेक्ट होता है, वो सारी अर्थिंग हो जाती है उसमें, जो जितना भी करंट होता है सारा अर्थ के अंदर चला जाता है।